लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें अब हमारे लोग तुम्हें एक जगे ले जाएंगे वहाँ पे क्या करना है क्या बात करनी है सब बताएंगे पांस साल पहले हुए रेप्स, मर्डर्स, रॉब्रीज ये सब करने वाले तुम लोग ही थे ये तुम्हें कुबूल करना होगा प्रताब सर इन सब का इस्टेट्मेंट लो जी सर और जो घायल है उनका इलाज करवाओ ठीके सर क्राइम इनेक्ट कराओ कौन से जनम में क्या बाप किया था हमने, जो हमें ये जिलना पड़ रहा है पूरी दुनिया चोड़ कर, क्या इन्हें सिर्फ आम ही मिले थे अपनी नवरत दिखाने के लिए, हमें ही क्यों मिल रही है ये साजा, गोट में शाय है तो हमें ल्याय मिल सकता है ना, तो तब तक हमें जिंदा रहना होगा ना, तो खाओ खाओ यही घर है ना, हाँ साहब यही घर है, कैसे किया था बताओ यही यही पर वो दिवार के बास और वहाँ पर उन्हें साहब पता रहता था, की घर में कौन आ रहा है, कौन जा रहा है एक दिन, घर में कोई नहीं था तब, उन्होंने अपना काम कर दिया, मैंने पीने के लिए पानी मांगा, वो अन्डर जा रही थी, तब मालया ने उसे माल दिया कौन यही क्या है इधर आ कैसे मारा था तुने वह सहब रॉड से मारा सहब ट्रताब सर हथियारों का बैक कहां पे है यहीं पर रहें यह लोग कैसे मारा तुने यह वाला की यह वाला यही है ना कहां पर आंगन में मारा या घर के अंदर मारा सहब यहां पर साब जब वो लड़की जा रहे थी तो मैंने आके उसका सर्फ हो पर कहां पर साब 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 पता यहीं पर ना उसके बाद उसके बाद इस रूम की तलाशी लेकिया उस रूम में गया था साहब जेवर कहां मिले, दिखाओ, इसी ड्रायर में साथ, यही है न, ठेक से देख के बता, यही जेवर है साथ, तुने क्या किया, पैसे मिले थे साथ, खर्चा कर दिया मैंने, चल, दिखा, फिर उसके बाद, मलाया ने उस लड़की का फाइदा उठाये साथ, उसके बाद हम दोनो ने भी उठाये फाइदा, दोनों ने, तुने, पहले तुने किया, वह साथ, पहले जो मारता है न, वही पहला फाइदा उठाता है, तब तो धी क्या कर रहे थी, मैं, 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 यहाँ पर ऐसे बैठी थी, उसके बाद, उसके बाद, वो दोनों ने आ कर, मुझे जेवर दि उन्हों नहीं दिया मैं लेकर नीचे गई और खाना खाई साहब उस लड़की का क्या किया मलाया के जाने के बाद हमने उसका फाइदा उठाया साहब उसके बाद मार दिया साहब कैसे वो चाको यह वो क्या है साहब हमने उसके पल्लू को गले लवेट कर कस के कस दिया और वो मर गई है तुम्हें कैसे पता चला हमने उसे ऐसे देखा वो सांस नहीं ले रही थी प्रताप यह जाओ इने चलो एचल उट केंपी चलो केंपी साहब केंपी कल जो कहा वो सब याद है ना अब मैं तुझे जो बोलूंगा कल तु वैसा ही बोलेगी समझ गई ना हां साहब मैंने घर के सामने जाके केट खोल के अंदर जाके कॉलिंग बेल दबाया है कैमरा में द हमताँ बॉञ अब बॉल नहीं गर के सामने जाके केट खोलके अंदर जाके कॉलिंग बेल बचाये साहब को लडकी आई dove बेल और धिटा के दर्वाजाव बंड़ दिया साहब ठ्येए कामरा देखके बूल कर दिदेखके बूलन करसे अपर केट निजाल बन करने था ही कैमर करके उसके बाद उसका मूः बंध करके वहां से उससे ले जाके जूले से बांद के उसके साथ एक-एकने रेप के कमार दिया बात समझ में आई लड़खी को पर लड़की पसंद आई इसलीब उसने उसका वाइदा उठाया साथ हम एई चल अब बताओ तुम लोगों ने क्या किया हम इस रास्ते से चलकर आ रहे थे साहब तो यहां पर हमें सामने लाओ सामने लाओ माईक को ठीक से रिकार्ड करो हाथ तो बोलना हमने पहले दूसरा घर देखा था साहब और उस घर का बुजूर्द मर गया था साहब निराज होकि हम लोग रहे थे तो आई घर दिग्या साहब ठीक है यही घर ना जिसे टार्केट किया था यह है यहीं से जा रहा था साब तो टीवी का साउंड आया दो पहर में औरते ही टीवी देखती है इसलिए सोचा कि कोई आदमी नहीं होगा इसलिए इसी घर में भुशते हैं इसने भी यही बात कहीं इसने भी अच्छा ठीक है इस घर में पहले कौन गया कैसे गया था फिर से इसके बाद मैं आया तो यह गेट खुला हुआ था तो मैंने इसको अंदर जाने को बोला और मैं बाहर चला गया वह अंदर गया और वहां बाहर देख करने लगा लड़की कहां पर थी यह बताओ चलो अशाब वह यहीं पर यहीं पर सोई भी थी उसका सर किस तरफ था यह सर उस तरफ था नई सर इस तरफ इस तरफ मतलब टीवी के पास तीवी यहीं देख रही थी पिर तुमने क्या किया इस त्री इस त्री वहां पर रखे थी सब अरे सुनो अधर आज लेकर वादिया साब ठीक है यही था यही वाली इस तरी तुने कैसे मारा पता इसे लेकर पीट पे रख दिया इस तरी के बारे में उसके बाद क्या हुआ यही बता आगे क्या हुआ आगे वो लड़की यही नीचे गिर गए थी उसको लेके बार जा जा चला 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 हत्या की तारीक 6-4-1997 शाम के समय हत्या का स्थान मकादुना गाउं बोल यहां में जा रहे थे साहब वैसे आ रहे थे तो वहां पर एक घर में अकेले एक औरत काम कर रही थी साहब गर में अकेली थी साहब, उसे पकड़के हमने उसका फायदा उठाए, पहले बेंकट, सर ये जुट बोल रहा है, पहले क्या कहा था, वो बोल, सेना पू है न, हाँ तो वो बोल, उसके बाद, मैंने और बेंक्या ने किया था साहब, सब होने के बाद, डीजल डालके, केरोसीन तेल, केरोसीन तेल, ठीक से बोल, हाँ साहब, उस पे केरोसीन ओयल डालके, जला दिया साहब, जला दिया साहब, ये सारी बातें कल कोट में ठीक से बोलना, बोलेगा न, हाँ, प्रताब, उट, उट, चल, चल, बी केरफूर, कल कोट में पेश करना, पूरा दीट करके वेज़िते. मुझ जाओ ओन्यों परताओ शर येन लेया चलो चलो उे चलो साप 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 हमारे लोगों को कहा ले जा रहे हैं साप हमको क्यों ने ले जा रहे हैं साप छोड़ दूगा तुम सब को शहर के बाहर ले जाके छोड़ देंगे कहीं पे भी जाके जीलो हर महीने पुली स्टेशन में आकर सब को साइन करनी होगी याद रखना हमारी नजर तुम लोगों पर रहेगी बाहर अगर तुम ने कुछ भी गलत कान किया या अंदर में उन लोगों ने कुछ गलत किया तो सब का एंकाउंटर कर दोगा को नहीं साफ अभाद प्रण खात गोर मस्म बिनाशे पिक्त चित नफिक्त रख्त रख्त राक्षजादी रई बने है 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 हमारी जान लेकर तो देखो सब कैसे मजा ले रहे हैं लोगों को इतना कष्ट करके यहां क्यों लेकिया हो इन्हें तो वहीं जिंदा गाड़ देना चाहिए था फाल तुमें टाइम वेस्ट कर रहे हो यह इतना आसान नहीं है सर यह दिपावली वाले पिष्टल नहीं है हमें एक बुलेट की हिसाब देन चुटना नहीं चाहिए हिसाब का रिवाद चुटना नहीं चाहिए हैंडल विद क्यार कल जब यह सब फेमस क्रिम्नल्स हो जाएंगे उसका कारण सिर्फ हमारा डिपार्टमेंट नहीं है उसके पीछे आप भी हैं यह इन्हें पता चलना चाहिए इसलिए इन सब को यहां कराया अब देखिएगा सर मेरी जीत आपकी आखों के सामने ही है अरे आखों के सामने क्या कौन सा कोई मुझे सबूत मांगने वाला है मार डालीन है कोई पूछने वाला नहीं है अरे हमसे पूछने वाले हैं सर, उपर के अधिकारी, जज, लॉयर्स, रिपोर्टर्स, मीडिया वाले, उन सब को हमें जवाब देना पड़ेगा, अब मुझे 15 लाग रुपे दे दिजिए, मैं सब का मुँ बंद कर दूगा सर, प्रताप, ले जाओ, ले जाओ, ले जाओ, ल पुलिस वाले, पूरे पैसे एक साथ दूँगा, लेकिन काम पक्का हो जाना चाहिए, ये सारे क्रिमिनल्स है, ये साबित होने दिजिए, उसके बात देखिएगा, हम जैसा सोच रहे हैं, वैसा ही होगा, चल्दाओं सर, जाओ, लेकिन पूरवजों की जैदाद है, और उस जैदाद पे हमारा पूरा हक है, हम लोगों को रखे उन तीनों को छोड़ रहे हैं, वो पुलिस, चर्ज, लॉयर, ये जमीनदार, सब हमारी जैदाद हथी आने के लिए हमें मारने के बारे में सोच रहे हैं, हमें छुड प्रताब, जी सर, एक मिनट, मैं कोट के लिए रिकलता हूं सर, ठीक है जाए सर, उन सब को कोट में पेश करना है, सारी फर्मिल्टीज पूरी करके उन सब को गाड़िम बिठा, शरीर पर एक भी गहों नहीं दिखने चाहिए, जर्ज के सामने परिशानी होगी, समझ गये न सब करना है, सर, तीक ही कैसे घूर रहे हैं ये लोग, आपस में मारा मारी करके जैच के सामने ये साबित करना चाहते हो, कि हमने टॉर्चर करके बनवाया है, हुँ, है, इधर आ, क्या हुँ, सर, इन सब को किस ने मारा, सर, आपस में मारा मारी की फिर दिवार पर सर पटक दिया, इसे भी कोट में लेकर चलो, गवाही देने के लिए, कमीनों किसी को नहीं छोड़ूँगा, पूलीस वाले, जो गुना हमने नहीं किया है, वो, वो भी हम पर ही, सोपरे हैं, और आप सोपरेस वाले भी, उसे बड़ी बात बना कर टीवी में दिखा रहे हैं, और उस दिन कोट के सामने, ऐसा करने के क्या जरूर सी, ऐसा करने से आपको क्या फाइदा हुआ, पूछने लगे, इसमें पूरी प्लानिंग आपकी इधिना, बताईए, आप पुलीस से ये बात क्यों ने बताईए, सब की सामने ही, ए, कमीने कहीं के, फोटो लेगा, चकल में क्या रखा है, इसकी नि पुलीस समाज की रक्षा के लिए होती है, सुना था, पर तुम्हारी कहानी सुनने के बाद, ये पता चला उन्होंने इतना न्याय किया, ये पुलीस वाले, उनके पास जो अधिकार है, उसका ये लोग पूरी तरह से दुरूप्योग कर रहे हैं, आप लोगों ने मुझसे सची कहा है, इसका अब मुझे पूरा यकिन हो गया है, देखो, मेरी कलम आज से तुम्हारे भी होगी, तुम्हें किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं जरूर नियाय दिलूगी, आज की तरह से खबर, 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 आज क मेडम आपकी न्यूस काबिले तारीफ है जो सचाही किसी को पता नहीं थी उससे आप बाहर ले करके आई जंगनलीजम को आपने एक नया अर्थ दिया है मेडम यू वर रिली अमेजिंग माडम वी निद मेनी मोर पीपल लाइक यू देरिंग और करेजि़िस थैंक यू अपने जो आर्टिकल लिखी है वो आप खुद ही पढ़के खुश हो रही है क्या अब तक तो नहीं लेकिन आज मेरी कलम के आगे खाकी आकर खड़ी हो गई है अब मैं खुश हूँ क्रियेटिविटी का प्रदर्शन करने वाले लेखक होते हैं सच को सामने रखने वाले जर्नलिस्ट होते हैं पहले इन दोनों के बीच का अंतर जान लीजिए अंतर जानता हूं इसलिए मैंने क्रियेटिविटी का या आप अपनी स्क्रिप्ट ले जाकर किसी प्रोडूसर क इसको दीजिए पुलिस को क्रिमिनल और क्रिमिनल को हीरो दिखाएंगे वह और आप भी अच्छा कमाल होगी हम्म अच्छी सलाह है अगर आपके हिसाप से स्क्रिप्ट होती तो इस कहानी के कॉपीरैट्स के उनर आप ही होते ना और नहीं तो क्या मेरी इस क्रिप्ट पूरी होने से पहले ही आपने एक नई कहाने लिखकर उसका निर्देशक, लेकक, डायलॉक, सब कुछ लिख डाला। Above all, what a casting यार। किसी का भी चेहरा देखने पर यही क्रिमिनल से ऐसा यकिन करना ही होगा। ब्रिलियंट जॉब। बैडम। धन की आशा और अधिकार के बल पर निर्दोश लोगों को पकड़ कर कलाकार की तरह एक्टिंग करवा के कोट को भी आपने मना लिया ना। आप जान लीजे, अब तक आपने जो किया वो सिर्फ आउडिशन था, असली सच मैंने पब्लिश किया है। सच और जर्नलिजम का अंतर मैं तुम्हें बताऊँगा, उसे सहन करने की शक्ती है तुम्हें। मेरे सच को जूट साबित करने की शक्ती आप में है क्या। हूँ, आए। हूँ, आए। क्या है मैडम ये निर्दोष लोगों को फसाने की योजना मैंने बनाई अब तक आपने जो कुछ भी किया न वह इंटरव्यू नहीं है इन्होंने जो कुछ भी कहा वह सुनके आप मान गई वह सच नहीं है यह निर्दोष है यह मान कर पेज पेज आपने लिखी है न वह वास्तविक्ता में नहीं है अधूरी जानका वाह आणे वाली प्डी मैडम 80 हत्याओं के दो गवाब पेदा किया हैं मैंने ऐसा आपने लिखा दो गवाब पैदा करने वाले के लिए सक्तर गवाब पैदा करना कोई बड़ी बात नहीं है वो भी पांस साल में मैडम किस एंगल से देखने पर यह आपको निर्दोष नजर आ रहा है देखिए इसकी शकल देखिए है तू इधर आप यह कौन है पता है आपको उमेश रेड़ी 14 और मर्डर केस है इस पे मानता है क्या मानता है क्या बोल बोल नहीं मानेगा इस तरह आखे पाड़ पाड़ कर क्या देख रहा है तू मैडम जानती है इसे सिर्फ दो केस के कारण सजा मिली है पर आप दे रिकॉर्ड की आवा तीस है चल जाओ सर्फ प्लीस टॉप एंट ओ हो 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 आजाओ गला काटने वाली सावित्री यही है ना औरत के नाम पर यह कलंग है मैडम जान लेती है जान लेती है यह साब साथ हमें कुछ बहुत बता नहीं साब हम निर्दोश है साब आप यह बाद जानते हैं साब फिर क्यों तेरी तो बाल टू बाते करते हैं आप निर्दोश है तुझा सब्सक्राइब लेकर एक डिरेक्टर ने बहुत अच्छी फिल्म बनाई है उसे सिर्फ इतना ही पता था, जनता को भी बस इतना ही पता चला कलम की ताकत तलवार से भी जादा है, ये मान कर जनलिज्म की पढ़ाई करके किसी भी चारा प्राजियों का इंटरव्यू लेकर और उसके साथ ऐसे कमीनों की बताईवी कहानियों पर भरोसा करके हमने निर्दोश लोगों को फासाया ऐसा लिखने वाली आपको भी सिर्फ इतना ही पता है मैडम मैं सच्चाई बताओं क्या, सुनेंगी ने आप, मैडम, अपराद इन लोगों ने सिर्फ अभी नहीं किया है वो इनके डियेने में है मैडम इनके द्वारा किये वे रक्त पात के गुनाहों का असी साल का इतिहास है सुनेंगी क्या सुनेंगी क्या सुने की सुरक्षा करने के लिए मुझे यहां भेजा गया है यह सब कैसे हो रहा है कुछ पता है तुने सर वो वो लोग चार पीडियों से अभी तक चोरी ही करते आ रहे हैं सर काम समुद्रा मदराज जाने वाले मार्क के बीच में यह स्टीम इंजन एक जगर पे सुलो हो जाता है सर उसी मौके का फायदा उठाके यह लोग लूट लेते हैं सर कितने लोग होंगे वो तक्रिवन तक्रिवन चारीस लोग होंगे अहां सर ठीक है मुझे वो काम देखना है तयारी करो सभी लोग ध्यान से सुनिये सुखे का समय है ना खेतों में मजदूरी करने के लिए काम नहीं है इसलिए खाने के लिए डाका डाल रहे हो वहां पे यहां पे चोरी कर रहे हो गाडियों को रोक के लूट रहे हो और इस सबसे उपर कोलार से सोना ले जाने वाली रेल को रोक के उसमें डाका डाल रहे हो तुम सब को मारवार के जेल में डाल दूआ जिन्दगी भर फिर तुम लोग वहीं सरते रहोगे साहाब हमने कोई भी डाका नहीं डाला है साहाब कि एए यहां तुझे यह किस ने बेचा मुझे इन्होंने बेचा है सर अगर हम ऐसा करते तो ऐसे थोड़ी ने रहते हैं साहाब हम जैसे परशा क्यों कर रहे हैं साहाब हम आखरी बार खावरदार कर रहा हूं सो चाल लो बातों से अगर तुम सुदर जाओगे तो सरकार से सिफारिश करके मैं बीच की खेती वापस शुरू करवा के तुम्हारी जिन्दगी सही पट्री पे ला सकता हूं लेकिन फिर से घलत काम करके बचने की अगर सोच रहे हो तो मैं तुम सब के सर पे इनाम रखवा के एक लाइन में खड़ा करके गोली मार दूँ आख कि एए खड़ाओ कि अगर से तुम सब ट्रेन के जाने के वक्त एक साथ फुलिस टेशन पर आकर हाजरी दोगे ट्रेन के चले जाने के पार तुम लोग घर जा सकते हों अगर कोई भी वहां हाजिर नहीं हुआ तो मैं अपने हाथों से इसका गला दबा दोगा याद रखना मुनियप्पा आया हूं सब तिमाया आ रहा हूं सब रमया यहीं पर हूं सब रंगना आ रहा हूं सब सर पूरे 35 लोग आया हैं सर मतलब सब के सब यहीं है न हाँ सब यहीं है सर देखो इन सब को सुबह तक यहीं बिठा के रखना और ट्रेन के जाने के बाद इन्हें यहां से जाने देना सर कल वो लोग यहीं पर थे सर फिर भी ट्रेन के तीन डबों से सोना चोरी हुआ है सर बतला तुम लोगोंने हाजरी ठीक से नहीं लगवाई थी सर वो गिनने के वक्त हाजरी बराबर थी सर लेकिन फिर भी कुछ लोग बच गए ना यस ठीक है मैं देख लूँगा दाथ को चोरी करके गायब हो रही है ना मेरी बात ध्यान से सुनो मैं खुद उनके पास जाकर उनकी मदद करूँ ऐसी जबान देकर आया था फिर भी बो लोग लगाता ट्रेन से चोरी करते जा रहे हैं मैं उन्हें बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला मुझे तो लग रहा है ये पुलिस वाला हम सब को कुछ न कुछ करेगा जरूर कुछ भी नहीं था तो हमारे गाउं में आके हाजरी का रिवाद ले आया ये तुमने जैसा कहा था हम नहीं है फिर भी ऐसा का कि हम ही है ऐसी हाजी लगवा के आया हूं मैं अब क्या करें उसे सब पता चल गया लूटी हुई ट्रेन को देखके उसे सब समझ में आ गया मूँ पे लालटेन मार के उसकी रोष्णी में अपनी बड़ी बड़ी आँखों से हमें भूर के हम सब को ह हाजरी देने के लिए बुलाएगा वो साहब इसलिए अब हमें खाली आती घर जाना होगा ऐसे कैसे होगा भाई पुलीस कितनी भी कोशिश कर ले उनकी आखों में धूल जोग कर ट्रेंजे सोना चोरी करते थे सारा काम अच्छे से चल रहा था अब से ऐसा नहीं होगा ऐसा कि मैया सहाब है कि अंतिर सहाब है कि वेंकटा चालम सहाब हुआ हुआ है हाजरी के वक्त धोका देकर तू फिर से ट्रेन लूटने की सोच रहा है क्या अब तेरे ये पैत्रे बिलकुल नहीं चलने वाले रूट और जरूरतों में उन्हें चोर बनाया ये सोच कर जीने का रास्ता दिखाऊंगा अब तुम्हारे माते की लकीर बदल दूँगा कहने वाले आदमी का सिर काट देने वाले वैसे राक्षोसों के खून से पैदा होता है ये डी गैंग देश को आजादी मिलने के बाद हमारी सरकार ने आस-पास के गाओं के चोरो को एक ही गाओं में रहने के लिए कहा उस गाओं को एक सेटल्मेंट कोलनी डिकलियर कर दिया गया उस गाउं में बड़े होते ही इनको चोरी करना, खूम करना, इन्हें दूद में मिला कर पिलाया गया है इनके माबाप के द्वारा बच्ची हूँ ये देखे में न, उसने मेरे मूपर जोर से मार दिया, कमीना कहीं का इस बार वो कमीना नहीं बचेगा, तेरे हाथों से उसके दाथ तुड़वाऊंगा, तेरे मूपर भी उसने मारा क्या नहीं है, मेरा खून नहीं है, मैंने जिसको काटा था उसका है हमारे बारे में किसने बताया पता नहीं, कमीना कहीं का ए नालाय को मैंने ही कहा था तीन आदमियोंने मारा तो मुझ दुख रहे हाथ दुख रहे हैं पैर दुख रहे हैं ऐसा तुम लोग कह रहे हो कल बड़ी बड़ी चोरिया करोगे तो सौ लोग मारेंगे तब क्या करोगे तुम्हारी चमड़ी को मोटी चमड़ी बनाने के लिए ऐसा मार खाना ही होगा शरीर मजबुत होने के लिए ऐसा मार सेहना ही होगा का चुडेल क्या देख रही है चुले पे डाल रखिये जा कर देख अरे जा कहा ना करके चोड़ी करना है चोड़ी करने के बाद कैसे भागोगना है। सब कुछ उनकी मां उन्हें घर में ही ट्रेनिंग देकर भेशदी थी वो कितना लंबा है पता है बाबा हम तो छोटे हैं है देखने नहीं हो चाहिए बड़े को उचल के मारना चाहिए और छोड़े को कुचल के मारना चाहिए बलवान होने के लिए यही दवाई है औरो के बाप पसीना बहा के बच्चों को पालते हैं और तुम खून पिला के उनका पसीना बहा रहे हो ये लो पीलो चोरी करने के बाद बच कर भागने के लिए जादा ताकत के लिए एक बार अगर पकड़े गए तो जनता की मार से बचने के लिए गदों का खून पिला कर इन्हें पालते हैं देखो रे कला मवस्या है गाव में कोई नहीं होगा बुजारी रात को जाके सुबा आएगा ये अच्छा हो सरे हंडी उठा कर ले आओ हंडी उठा कर ले आए हमसे नहीं होगा पापा भगवान आखे निकाल लेगा भगवान के रहा है भगवान जैसा का वैसा कर भगवान की हंडी में पैसे डालने वालों का श्राप लगा तो भगवान हमें ऐसे नहीं छोड़ेंगे भगवान श्राप ऐसे शब्द बोल रही है हाथ में कपड़ा बान कर जाओ कोई भगवान कुछ नहीं करेगा ऐसा करने पर भगवान कुछ नहीं करेंगे मा जितना कहा है उतना करो सवाल पूछ कर टाइम बर्बाद मत करो उस वक्त भागने वाले सिर्फ वही नहीं थे हमारा देश भी गाओं छोड़के शहरों की तरफ भागने लगा जमीन पर भरोसा करने वाले सभी जमीन को भेच के रियल स्टेट के नाम से शहर के आसपास के 382 गाओं में से 275 गाओं को सिलकॉन सिटी के निर्मान के लिए दे दिया गया और उसको बाग ये गैंग वाले ये सोच कर क्या अब इस गाओं में चूरी करने के लिए कुछ भी नहीं बचा है शहर की तरफ चले कर्का चले आध बचसा अध में बचसा कांदी जी ने हमारे देश को स्वरतन फुता कि लाने के लिए बहुत सारा संखर्श कावया रात का बचा हुआ खाना है लाकर इसे दे दो ठीक है मालके मैं कोई भीखारी नहीं हूँ तो फिर कोई काम होगा तो दे दीजिए आप जितने भी पैसे देंगे उसी में काम कर लूगी क्या काम चाहिए तुम्हारी जाती कौन सी है दादी भूक की कोई जात हो दी है क कि गीता हाथ में रखकर कैसी बात करिया एसे किसी को भी काम पर रख लेंगे क्या अब मा तो कि इसी से करवा लेजी कि तुम्हें कोई एतरासत तो नहीं है अगर खाने को मिलेगा तो तो मैं कुछ भी करूँंगी मालके ठीक है आजाओ यह मुझे दीजिए कौन है क्या पता अंजान है जिसे हम जानते भी नहीं क्यों रे मेरी बातों का कोई मोल नहीं है मैं जातपात भी नहीं पूछू क्या आप कभी भी अच्छी बाते नहीं कर सकती क्या दादी कौन सा गाँ है तुम्हारा मुलबाग के पास काम समुद्रा में थी अच्छा ठीक ह आकर बातरूम क्लेन करो मैं अभी आती हूं कि सुनिये हां पुलीस वाला आया है अरे खाकी कपड़े सिर्फ पुलीस वाले नहीं बांते वो पोस्टमेन है लेटर लेकर आया है जाकर ले लो जाओ हूलो कि नहीं चाहिए हम तीन दिन घर पर नहीं है त्रुपती जा रहे है त्रुपती से आने के बाद काम चालू करेंगे हाँ चेक करके पैसे निकाल कर सबको पेमेंट कर देना ठीक है पक्का प्रसाद तो लेते ही आऊंगा क्या हुआ पूरा साफ कर दिया ना नहीं मालकिन बस थोड़ा सा बचा ठीक है काम पूरा करके बाहर रहो मैं आके भाना दोंगी टाइम पर पेमेंट हो हो गई है ना हां हो गया सबको इंफॉर्म कर दिया ना हम तीन दिन के लिए बाहर जा रहे हैं कह दिया है यह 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 तकशा एलो डिया वैट यह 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 सोए हैं देखो तो जड़ा आरे बहुत सो ले तुम सब फोछर औब और कितने दिन कैंक है आम करेंगे तो ठकेंगे तक और कितने दिन काम करों और उसके घर में कोई नहीं रहेगा गांव जा रहे हैं सब करणे पोर देद्धिक नहीं थे वह बता रहा है क्या उस्ता अरे विप्ता रहा हो सबStan गुझाना ठीक नहीं है किम्पे रात को जाएंगे तो बहुत रुकावाट आएगी सुबह जाएंगे टो यह अच्छा रहेगा की रात को हम लोग जाएंगे ना तो कुटे काड सकते हैं अगर सुबह जाएंगे så इंसान हो ना इसन UK गर में चोरी होती है तो उच्छ सब मनाया करते हैं देखो इस जिगह पर यह हम लोगों की पहली चोरी होने वाली है तो हमें बहुत ध्यान रखना हुगा है तू पीछ रहा है तूने तो कहा ता घर में कोई नहीं है फिर गेट कैसे कुला पड़ा है यह मलाया चौल तुम हो वो आप गाव नहीं गई क्या माने तुम्हें नहीं आने के लिए था ना क्यों आई हो आज घर में कुछ का मेंना है जाओ तू माना पुछे्थ खोड़ क्यों पुछे हुई राक्षिसा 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 प्रड़ रखक रखक रखका रखक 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 कि रखक हम इस एक… एइ एइ क्या करादी? हाथ मार दिया क्या यह दोनों ने अगर इसे होश आ गया और इसमें पुलिस में कंप्लेंट कर दी तो क्या कर दो? प्रुट जुट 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 केंपी, गले से जो आवाज आ रही है, वो सुनी क्या तुने? सांस के साथ साथ खून मिलके कैसे? सुनने में बहुत मज़ा आ रहा है मुझे लाक्षसाव क्या रहुत मिलके कैसे? सुनननना रहा है क्या मलिया यहां पर खून लगा है तुझे कुछ हुआ है क्या यह मेरा नहीं है तो फिर उस लड़की का है चोरी करने गया उस लड़की को तभाह कर दिया शरम है याती क्या कैसी शर villains एक बात बता तु हमेशा सोना चोरी करने जाती है अगर तुझे हीरा मिल जा है तो छोड दे क्या वैसे हिरे हिए हिज़ा इस्तमाल के विए फूल सूंगने मिले देमे पहली बार मंदरा मिला तो छोड़ दो क्या तु है ले लिए है मल्या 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 तो अभी बच्चा है तेरे बस की बात नहीं है हमारे रश चूसने के बार तू भी नीचोड़ लेना और तुझे क्या हुआ उससे मारे भीना नहीं आ सकता था तुझे गले के उपर वाला माल पसंद है लेकिन इससे गले के नीचे वाला माल पसंद है और मुझे गला ही पसंद है गला काटने के बाद साउंद जवाती है वो उस साउंड के लिए मैं कितने भी गले काट दूना मन्सूर है एक कामी ठीक से करना नहीं आता है वो घर देखे आ है क्या समझ में नहीं आता है तो अपना काम देख मैं जब वो घर देखने को गई थी ना तब वो बुड़ा बहुत अंद्रोस था ऐसा इंसान रातो रात मर जाएगा यह मैं सपने भी नहीं सोचा था इस कमीने को आज ही मरना था क्या एक दिन और रुक जाता तो मैं ही मार देता उससे कुछ ना कुछ काम होगा यार कि किसी लोग कोई अवाज तुझे सुनाई दे रही है लगता है कई टीवी चल रही है इस समय औरते ही घर पर होती है सारे मर्द बाहर होतें घर के व्सावो हम आड़ कि लो गिल्वेंद ए किया लुष हाजएचा है तरफ रहे हाए बोगर में अके ली या टीवी चल रही है चाओ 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 पर देपार्टमेंट वाट स्ट यू है तेकल सोफा सर मोडस आपरेंडी वाले वाच कर दो पर कुछ भी नहीं मिला हमारे पास कोई सबूत नहीं है यही बताने के लिए तुम्हें स्टार दी है क्या सी आई डोंट वांट अनी एक्स्प्लेनेशन आई वांट रिजल्ट चाहिए तो मुझे 24-7 एक्स्टा फोर्स चाहिए सर इफ यू प्रवाइड देट आइकन दू सम्थिंग सर ओके बट माइंड इट रिजल्ट हंडर परसंट चाहिए यस सर पूरे जिन मस्दूरी करने के बाद भी भर पेट खाना नहीं मिलने वाला समझी आया वाद उस राजा को अब तक आ जाना चाहिए था ना कुछ ना कुछ तो करना ही होगा न सीनु अब ले वह देख आ गया यह भी आ गया ना लेका आप लोगों की भीड़ भाँ जादा कुछ नहीं कर सकते हैं केंपिक उमेने घर देख आने के लिए का यह कुछ ना कुछ तो करेगी ना ऐसे हम देखते थोड़ी बैठेंगे कुछ ना कुछ तो करना ही होगा तो महीं कुछ तो नहीं होगा चलो कमेनी कहीं की 15 दिन हो गए हैं एक दिन में लूट नहीं की हमने एक पैसा नहीं हमारे पास और तू यहां बीड़ी पी रही है तो मैं क्या करूं फिर धूंड़ी तो रही हूं कोई भी मुझे पर भरोसा नहीं कर रहा है कर में आने भी नहीं दे रहे मुझे सब लोग मुझे पर शक करते हैं तू कोई साधू है क्या जो तुझे घर में बुला के बिख्षा देंगे एक काम कर एक छोटे बच्चे को कोदी में उठा गया तर जो काम नहीं कर सकता न वो दया करेगी माजी माजी कौन है माजी क्या है तीन दिन से बच्चे की तब यह ठीक नहीं है भूख से रोता ही जा रहा है खाने के लिए भी कुछ नहीं है अरे सुबह सुबह यह आ जाते हूं रुपाते हूं अरे सुबह रहा है जिए! झाल झाल पुलिस फोर्स बढ़ा दोगे तो क्राइम केस कम होंगे ऐसा कहा था ना तुमने अब क्या हुआ फोर्स भी बढ़ा दी गई है फिर भी तुम इन्वेस्टिकेशन नहीं कर पाए और उस एरिया में एक मडर और हुआ है बिल्ली अंदी है तो चुहे ने कुछ भी कहके उसे हसा दिया ये सर्फ तुमारी लापरवाई है सोरी सर ये केस अगर रेगुलर क्राइम की तरह है रिवेंज मोटीव प्रोवोकेशन जायदात के लिए या फिर आपसी जगडों के लिए होती तो हम क्रिमिनल्स को आसानी से पकड़ सकते थे और अगर हमने पकड़ भी लिया तो ये केस मजबूत नहीं होगा इस केस ने नया रूप लिया है इस केस में रिवेंज या प्रोवोकेशन कारण नहीं है हमारा कोई भी कुछ नहीं कर सकता इंसान के शरीर का महत तो नहीं समझते वे सिर पैसो के लालच में किसी की जान लेने के बाद खुशी मैसूस करते हैं वो अगर एक शब्द में कहा जाए तो इस आर साइको किलिंग सर यह क्या कह रहे हैं आप? On what basis you are telling this? सर मैंने इनके क्राइम्स में कुछ पैटर्न्स अब्जर्ब किया है वो क्राइम सीन में फिंगर प्रिंट्स, फूट्प्रिंट्स अवाइट कर रहे हैं ब्लड एंड अस्पर्म सैंपल्स को मिटा रहे हैं विक्टिम के शरीर के आज़ पास वो छेड़ छाड़ कर रहे हैं सिनिफर डॉक्स को क्राइम सीन अवाइट करने के लिए मसालों का छड़काव कर रहे हैं यह हत्याएं करने वाले एक ही गैंग के हैं ऐसा कहने के लिए हमारे पास सिर्फ एक ही सुबूत है। वो सब को गला काट के मार रहे है। So definitely ये सब करने वाले एक serial killing gangs है। Sir इस तरह के crime करने के बाद अगर criminals कहीं छुप जाये तो उन्हें आसानी से पकड़ा जा सकता है। पर इस सप्रात को करके आप राधी हमारे आसपासी घूम रहा। That is the difficulty we are facing, Sir. आप जो कह रहे हैं अगर वो सच है, तो फिर उन्हें क्रिमिनल्स को कैसे पकड़ेंगे। Do we have any specific plan for this? Yes, Sir. I have a plan. वो नहीं यार, किसी पे भी शनी आएगा, तो हम उसके घर जाते हैं, तो तुम क्या शनी मंदिर होकर क्या आए हो? पता नहीं क्यों, टाइम ठीक नहीं चल रहा है अपना, जब भी किसी के घर चोरी करने जाते हैं, तो घर में कोई न कोई होता ही है, औरतों के तो दर्शनी दुरलब हो गया है, सिर्फ बुढ़े और मर्दी हैं, इसलिए मंदिर चला गया था, उसको मैंने हाथ दिखाया न हाथ देखके बोला, तुझ पर सनी का दोश है, सर पर सनी बैठा हुआ है, और तुझे पता है क्या बोला, मेरे सर पर राज योग भी है, दो दो बीबिया है, और लाइफ मर्जे में कट रही है, मैंने उसे बला ज़रा सर उठाई है, और उसला कार दिया मैंने तो नहीं इसर किया न, आप सब सही होगा, क्या सही होगा, बता नहीं कर शिकार नसीब होगा चला रे, चला दे अरे भई यह घटना तो होती है, हलो, सर में बटता बाग कर रहा हूँ, कोना कुंडी के पास एक लड़की का रीपो मडर हो गया है, सर, क्या, मैं स्पॉट पर ही हूँ, सर सर, दुपहर बारा बजे क्या आप रहा है, सर सर, दुपहर बारा बजे के आज पास ही मडर हुआ होगा, मगर किसी भी दरह का क्रूर नहीं मिल पाया है, एम्बुलन्स आने ही वाली है, सर सर, सर, फॉरंसी टेस्ट भी मैंने शुरू करवा दिया है, लेकिन सर, हत्या में यूज किया या कोई भी हत्यार हमारे हाथ नहीं लगा है, विक्टिम के शरीर के जेवर कहां है, पता नहीं सर किस्टिम कен एक शरोओो बारकश दोन आए़ ठारकश अजड़ इन यहार कि अंडरे कि अरूओोड़ा जाँ धरूदो जारकश आए़ गारकश एक शरो भारकश अक, कि सा दो जाए़ा। पुलिस बहुत होशियार हो गई है कभी भी हमें पकड़ सकती है उनकी हमारे उपर सकत नजर है अगर वो हमें इसी तरह ढूंड देंगे ना तो किसी दिन हम लोग पक्का पकड़ में आ जाएंगे उनके साथ ही अगर हम रहेंगे ना तो फिर तुम सब दो मैने मजदूरी अखेतों में काम करते रहो मैं मालया चोरी करके दो मैने के लिए जील जाके आते हैं तो इन वीजा फड़ रहे हैं टीवी खरीद के ला रहे हो क्या कि वीजा और अनका है के तो बहुत पता दो हमें नहीं तो ढआ नुको क्यों यहां अशब्सालीया इसे प्रताब, हर अपराद में एक ही चीज मिस्स हुई है, और वो है विक्टिम्स के जेवर, चोरी किये वे जेवरों को बड़ी दुकानों में बेचना बहुत मुश्किल है, यही कोई छोटी मुटी दुकान में वो बेचते होंगे, अपने इंफॉर्मर्स को बोल दो, कि वो लोग ऐसी दुकानों पर नज़र रखें, इन केस एनी सस्पीसिस एक्टिविटी, आस्क देम टू इंफॉर्मर्स, ओके अब बहुत तेज जूप है, पहले कि अपना काम होगा है अब मैं जाता हूं प्रेट्विट लेगा तो हमारे क्या होगा कौन है ये किस समय मुझे पैचाना नहीं क्या कौन से क्यों तुम कपन न क्या है कैसे हो चुना था तुम्हारे सारे लोग मर गए अरे क्या है जो मर गया ऐसा कहरें काम करते वर्ग्त पथर गिरा था बस न अरे थोड़ी मदद करोगे क्या है बोलना यह जब से पैर टूटा है लंगड़ा रहा है कोई काम नहीं कर पारा तुम्हारे साथ रह जाओ तो देखो हमारा गुरू यह है यह जो कहेगा वो होगा क्या करना है बोलो साम में एक साथ बेटके पीते हैं हम लोग अरे मैं भी कर क्या हूँगा ना यह जल्दी है जल्दी होगा क्या बुज़ूर्ग कहते हैं कि खड़े होके काम करो और है मैं कि जुका के काम कर रहे हैं जाके मजे कर ले जाओ जाओ अब एए उसे देख अब नमस्तर सिट क्या चाहिए सेट मेरे पास कुछ जेवर हैं देखो कौन से जेवर हैं ये सार अब उलाल के में डोड में महालक्नी जोएलर्स होएक आया है सर उसाद्वी को देखके आमेशा को रहा साथ उके सर उसे फालो करते हैं करते हैं सबस्क्राइब तो यह तेरा नहीं है नहीं से मेरा नहीं है और यह जिवर है कमीने नाटक कर रहा है चल तेरे साथ विजय उसमें कहा है कि इस चोरी में जो भी लोग शामिल है वो सब से ले जाकर मिलवाएगा क्यों सुबह से खुमा रहा है मुझे क्या सर तीन बार मैंने डिजर्ट डलवाया है जुसको आप ढूंड रहे हो वो नहीं मिल रहा तो इसमें मैं क्या खरूं सर अबे मेरी नाग काट रहा है क्या सबसे ड्यूटी जोइन की है कभी बैंगलूरू घुमा नहीं है सुबह से खुमाय जा रहा है तो मुझे और नहीं है मुझे यहां से थोड़ा आगे जाके एक बर पस पॉली स्टेशिन चलते हैं सर खोड़ेंगा मुझे वह जोटोग cried sir एक जाके जाएं लेकर बिरियानी वाला सराओ राइट ले चल सरकल से करें यहां पर और निंपर यांपर पर लिए तो इहां पर लाया है अगर एक बात निक्लात देंग तो छोड़ू आही नमस्ते सर चाहिए वो एक बिर्यानी में बहुत है काड़ राइस आगया वो तो नहीं है तो नहींласт खॉल है पन्दाब उपNDग तुझे मुझे एब नहां काम किया तुन्हें जो तुझे इसकी बिर्यानी खानी है कोई भी बिर्यानी हो सर मैं तो खालूँगा बस फ्री में मिल जाए खाने को एक तुम गणा तुझे आंडी बिर्यानी खाके ऐसी आखे हो गई तेरी फिर भी तुझे आकल नहीं आई है एक बार मच्छी बिर्यानी खाके देखो सर बहुत अच्छी है अरे मच्छी में होता है तो बगरे में भी होता है नहीं हो छोड़े खाले येलो भाई कि दर चला क्या होगा तो पैर में दो बार खाना है और अभी ये बिर्यानी खा रहा है बोलो भाई मुझे शुगर है सारा दिन घोंगों के मेरा पाउं दर्थ कर रहा है इमानदारी से पता वो कब आएंगे आ जाएंगे सर आसपास ही होंगे बिर्यानी खाने जरूर आएंगे सर अ साहब चोर है क्या है एक नमबर का चोर है किसी को ढूंड रहा है लगता है इनका रक्त पिशाज का वंश है खा खा कर छुपे होंगे कहीं पर मेरे हाथ लगे तो दो दूंगा एक एक को मेरी आंगों से बचकर कोई निकल नहीं सकता है हाँ जल दिखाओ तोड़ा बिर्यान वो हमारी तलाश में ही उसे हैं लेकिया है हमें दूसरी दिखे चले जाना चाहिए जान्स कर रहा है चल जाके बैठ सब्सक्राइब ने लोगों को फिल्म देखना बहुत पसंद है जब भी चलन जीवी की फिल्म लगती है ने जरूर जाते हैं आज एक नई फिल्म रिलीज हो रही है वह लोग देखने थेटर में जरूर जाएंगे आप महीं पेचलो एई न कि बैठ क니다 है कि दीख रही है कितको फिल्म अफ तो जरूर जाएंगे सर पहले नहीं कच्छान से मैं अंदर जाकर देख कर आऊंगे सब्सक्राइब नहीं सर अपने लोगों को ए मैं उलू लग रहा हूं कि तुझे नहीं सर आपको देख के अंदर कोई नहीं आएगा आपने गलती कर दी तो फिर अब एक काम करते हैं सर क्या मैं अंदर जाकर चुप जाता हूं और उन लोगों का इंतिजार करता हूं जैसे वो लोग आएंगे मैं जोर से सीडी मार दूंगा सर और आप उनको पकड़ लेना सच कह रहा है हां सर आप इस सुबह से मेरे साथ घुम घुम के परिशान हो रहे हो सर आपको तो शुगर आप यह है हुँ तो अच्छा आदमी लगता है तो यह भाग गया तो पापरे क्यों क्या पब्लिक है बापने खतर नाक है अपनी गरती है चेरन जीवी की फिल्म के बीच में जाएंगे लोगों ने पैसे मुझे देख लें तोड़ी यहां चेरन जीवी को देखेंगे वो का इसार मेरी फिल्म को देखने तो अधाने मेरे भगल कि मुझे फिल्मिंग नहीं देखने थी पता नहीं क्या क्या कर रही ति चुपचाप यहां से निकल जारेता मारूं का बहुत बेवी को अंदर बेच के याँ चिला रहा है बेवाखोफ गईगा कि ए सेया मेरा सेया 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 मैं तो अंदर ही था पबलिक ने आपको गाली दी इन बड़ धक्का दिया सब देखा मैंने बुला सकता था ना सर चिरन जीवी की फिल्म देखते वक्त कोई पैसा भी देगा तो भी हम नहीं उड़ते हां वे तेरी तो साब की पास देचलता हूं कुझे चल्ड़ तो कहां साब ते लोगों से बिलवाए तो हमें पूरे शैस्वारा था चांते हो अपनी लाइफ में मैंने बड़े बड़े क्रिमिनल्स देखे पर ऐसे कमीनों को पहली बार देख रहा हूं पूरी रात जम कर दिया फिर भी देखो कैसे बैठे है सर वैसे भी आज गवर्मेंट हॉलिटे है परसो संडे है हमें तीन दिन मिलें सर इंसे सब उगलवाएंगे सर सही है प्रताप सर कुछ दिखाई नहीं देनी चाहिए और नहीं कोई आवाज आनी चाहिए ओके ठीक है सर तुम सब लोग अपने परिवार को दो हक्तों के सब का खाना भी यही पर बनेगा यह सब क्या देख रहा है फोड़ी सब कौन्से फोड़ी बे लाल वाली फोड़ी ची ची बेश्रम कही का कहीं भी देखता रहता है अब रोए मत सब मैं आपका कुछ ने भी गाड़ूंगा आपने मिरको बिरियाने के राई फिल्म भी अपको नहीं हत्या किये यह मान रहा है तू अभी तो कहा तुने किस ने कहा बेसा किस ने किस ने कहा किस रहा है क्या हुआ इंसान शांती से रहता है तो ऐसे रहता है लेकिन दिमाग खराब आपको दाल बनाना आता है क्या मुझे दाल बनाना आता है मसका लगाना भी आता है शाम को लगा के दिखाता हूं तो अंसी उराए बे शाम को आएगा ना तब पता चलेगा बंदर की तरह नचाएगा तुम्हें चाबल तयार हुए कि नहीं देख ज़रा सर मैं आकेले उठ अच्छा नहीं सकती आप भी आजाएए ठीक है मैं आता हूं तो क्यों उठाने पाएगी ना इसलिए हम से कभूल हुई जो यह बदबू हमका मिली अच्छ कर्मों की है यही सजा हमको क्यों मिली अबदबू अब यह कोई मंत्र पढ़ रहा है कि जो खटो लगा रहा है यहीं तो क्रिया है से यहां बैठे बैठे बहुत आरे आइडिया आते हैं क्यों भागने का है क्या वैसे नहीं से तेरे आइडिया के चकर में पूरा इंडिया ही डूप जाएगा और कितनी बदू फलाएगा जल आइडिया पानी लेकर आओ अपने बच्चों के लिए भी पानी लेकर नहीं गया मैं तेरे लिए पानी लेकर आओ आँगा तेरे लिए अगा यहां अब अब कर आइड़ बोला ना पैट बैट थिक से बैट जिसने तुम्हें बिना कुछ पूस्ताज किये दया करके घर में काम दिया उसी का रेप करवा के गला काट कर मार दिया तुम लोगों ने बोल तु ही उस घर में काम मागने गई थी ना दो पहर एक से डेड़ बजे की बीच तुम घर में सफाई कर रही थी ना बोल साहब काम कर रहे थे इसलिए हम नहीं मारा है ऐसा आप नहीं कह सकते मुझे पता है उस दिन तुम वहाँ पर मौजूद थी उस जगन्ने अपराद में तुम्हारे साथ और भी चार लोग हैं इन कमीनों को देखो और बताओ कि वो कौन-कौन है बोलो वो पता लगाना तो आपका काम है न साब है मेरी बात सुन बता लगा हूंगा और साबी पिकर दूँगा तु देखी जा वो तो ऐसे कह रहा है जैसे हमने सब कुछ उसकी आँखों के सामने किया जो सच है उसे वो बताकर इस नर्क से बाहर निकलते हैं नहीं तो रोज रोज ऐसी मार खाने पड़ेगी है हमने जिस पे भी हाट डाला वो तो ऊपर चला गया है अब लोगों का भूत नीचे आके कोट में गवाई देगा क्या है अगर उसके पास गवाह होता तो यहां पर लाके हम पर इतनी मेनद क्यों करता ग बेट पर खाते हैं ना खाना मुझे सिर्फ खाने के लिए खोलना है जितना हम हो बंद करके रखेंगे उतने दिन तक हम ज़्यादा सिंधा रहेंगे तुम्हारा क्या है बटन मच्छी खा के तुम भी वैसे ही हो गए वेक्दम मेरी हालत देखो खड़ा हो रोंगा तो इस सारे क्राइम इनी लोगों ने किया है सर मुझे इस बात की पूरी कन्फरमेशन है ये बात इने भी पता है बस इनके खिलाफ कोई गवा हमें नहीं मिल पा रहा है इसी बात का ये फायदा उठा रहे है इस केस में इने अंदर करना है तो हमें गवा की जरूरत पड़ीगी सर ऐसे खिलाओगे तो ये कैसे मुझ खोलेंगे तीन दिनों तक इने भूखा रखो पेट खाली रहेगा न तो अपने आप सच बाहर आ जाएगा ठीक है सर एक वक्त क्या खाना तो देंगे ना अरे एक वक्त नहीं खाओगे तो मर नहीं जाओगे सब खाली है आपक आप आपी आपक आपली मुरी है आप मुख आप आप दो क्रावै काना कहाना। सार शय– टेंते स्की चुच नहीं काया। भूख लगरिया सर कहने तो मैं आपके बाराइब था वॉड़ता हूँ देता में आपके बढ़ता हूँ, भैपके खाना में ग्नुट, भी सिरें घ्री सिर ठीक है पहले खाना का उसके बाद सच बता अब बोल सब्सक्राइब मन्दिर में चोरी करता था सब मैंने किसी को नहीं मारा और मुझे पदा भी नहीं था कि यह लोग लोगों की हत्याएं भी करते हैं इन्हों ने बोला कि चोरी ओरी करेंगे तो मैं इनके साथ आ गया है सब् आपको एक बार पहले भी देखा था साथ हम लोग हध्या करने के लिए जिस घर में जा रहे थे आप उसी रोड से गुजर रहे थे साथ उसके पहले मैंने आपको कभी नहीं देखा था साथ उस दिन जिवर में बेचने गया तो आपने मुझे पकड़ लिया और मैं यहां प ठीक है प्रताप सर्व उस दिन मैंने कहा था ना बस अब यही एक तरीका हमारे पास बचा है अब बस देखते चाहां एक-एक करके सब कैसे सच बताएंगे और रहा है रुक जड़े आये सर नमस्ते साब नमस्ते यह कौन है पता है क्या नहीं पता है यह उठाई से चले दरा चले दरा बोलिए ठीक से देख के बोलिए साब इसे मैंने पहले कभी नहीं देखा है साब क्यों शुट भूल रहो तो मेरे से जेवर खरेंते हो ना पिछ इसने चार सालों से खरीटे हो नहीं बोलो साब मैंने चोरी के जेवर नहीं खरीदे साब चोरी के बारे में तो इसने जिकर ही नहीं किया साब साब उसकी और को दिखाना चाहता और आप किसी और को समझ रहें साब ओके सर, I am very sorry, because शायद ही आप जैसे लोगों को बेवकूप समझता है, ऐसे ही लोग आप जैसे लोगों की इज़त मिट्टी में मिलाते हैं, एक नमर का कमीना है, ये लीजिये सर, लीजिये सर, आप इसा मारिए सर, मारिए, मारिए ना सर, मारिए, मारिए, ए, मुझे मार रहे मुझे नहीं पैचादता है, ये जुट बोल रहे हैं, ठीक है, ये ले, सर, ले, तुमने जिस आदमी को जेवर देचे, वो यही है ना, तो मार इसे, तेली दर रहे, जुट बोला था, इसलिए तुम इसे मार नहीं पाए, सर. साहब, यहाँ पे नहीं साहब, सब देख रहे हैं, दो मिनिट साइड में आई न, अब बोलो, साहब, मुझे माफ कर दो साहब, उसमें सारे जिवर मेरे पास ही बेचे हैं साहब, साहब, वो जिवर मैंने पिगला दिये हैं साहब, सारे जिवर मैं आपको वापस कर दूँगा, कोट के चेरी के चक्कर में मत पसाईए प्लीज साब खाकी वर्दी देखकर जो सच बाहर नहीं आया वो वर्दी के बूट की मार से बाहर आ गया कल सारे जिवर लेकर पुली स्टेशन आ जाईए जाईए ठीक है साब हेई, से आओ इसे चल ज़र चल बैट तेरे सारे लोगों ने मूँ खोल दिया है अब तुझे भी खोलना होगा बुल खोलेगा न? बोल बोल तुम कुछ भी कर लो मैं मूँ नहीं खोलूँगा एए इमन बॉडी में सिर्फ दो एस्क्वाइर मीटर ही चल भी होती है कोई भी हो अगर एक इस्क्वाइर मीटर कुछ अंदर जाता है तो सच बोल है देता है देखता हूँ तुझ कब तक सहेगा पता तुझा कहा था? मैं जाने मरें शेर हूँ घास नहीं खाऊँगा भूखा मर जाऊँगा लेकिन कुछ नहीं बोलूँगा लेकिन सिर्फ दो इंची अंदर गया तो प्रताप इस कमीने ने पांस साल में जितने भी जुरुम किये हैं वो सब उगलवालो सब्सक्राइब अगर मैं हारने वाला होता तो भगवान का त्रिशूल मिलने के बाद तुम सब मुझे नहीं नहीं हम यह मैं वह हथियार देने वाले भगवान गवाने देगी क्या कि यह भगवान का ही नेने है अब तुम लोगों के बचने का कोई शांस नहीं है हुआ है मेडम नमस्ते मैं इंस्पेक्टर अंदर आइ मेडम वह पांस साल पहले आपके घर में चूरी हुई थी और फिर आपका बलतकार हुआ था ऐसा हमें पता चला है सर आपकी जरूर कोई गलत फेहमी हुई है यहां ऐसा कुछ नहीं हुआ है प्रताप ब्रिंग देम इन ओके सर कि सबें अंदर आजाओ आओ आओ चल्दी आओ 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 लाइन में सब लाइन लगाओ खड़े हो जाओ साब लाइन में खड़े हो जाओ चलो तुम भी आओ मेडम इन कमीनों में असी लोगों को मारा है उसमें से आधे से भी जादा औरतों को रेप करके मारा है शायद उस दिन आपनी खुश किसमती थी कि आप मौत से बच गए मेडम मेडम मैं अच्छी तरह समझ रहा हूँ कि आपको इस बात का डर है कि अगर ये बात बाहर गई तो आपकी फैमिली को समाज में एक अलग नजर से देखा जाएगा बटाई प्रॉमिस यो कि आपको कोट या पुली स्टेशन में आने की कभी भी कोई जरूरत नहीं है ये बात में किसी को भी पता नहीं चलने दूगा मुझे तो सिर्फ एक ही चीज चाहिए उस दिन रेप करने वाले ये ही थे क्या प्रीज मेडम मेडम ऐसे लोगों के गुना करने से जादा आप जैसे लोगों का चुप रहना हमारे समाज के लिए दुर भाग गया है हुआ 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 है क्या है ये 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 बैट जाइए ये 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 जाइए काफी लगता है मिलाने गवाह तंदरा लोग पाँच साल असी केस तीन राज्यों के पुलिस की याँखों में धोल जोग कर जानवरों की तरह गूम रहे थे तुम लोग है इस दुनिया में कितना भी इंटेलिजन्ट क्रिम्नल हो किसी न किसी जगे पे कोई छोटा सा सबूत छोड़ ही देता है पढ़ाई का एक अक्षर तक नहीं आता है तुम्हें लेकिन कमीना हत्या करने के बाद तुम्हें कवाह तक नहीं छोड़ रहे थे हां बता कैसे किया यह सब है आपको पता है सब जब मैंने पहली अध्या की थी तब भी पकड़ा गया था इस ब्लाट रहा हो ओके इस एंदर बता लेगे ना अधिक अधिक रखो रखोंगों ओच पर चल रहे हैं अ यह कौन से नहुंड है कौन आरे तू पुलीस हाँ क्या हुआ मैंने क्या गल्ती की साब मुझे या पुलीस टेशन क्यों लायो साब बात कर रहा हूं तो आप मुझे मार रहे हो मैंने क्या किया वह तो बता हुआ सब चुप चाप जाके बैट वहां पे एक तो वैसे ही टेंशन उपर से यह लोग सवार हो गया है जिन गुंडों को पकड़ा था उनके क्या हुआ पर आपके चेरे पर इतनी टेंशन क्यों है सर टेंशन नहीं होगा तो और क्या होगा है अभी तक एक भी क्लू नहीं मिला क्या बताएं सर मर्डर करने वाले क्लू तक नहीं छोड़ते सर सही का आजकल क्रिमिनल्स के पास इतनी इप्लान करके रखते है तुम खोद ही देखना करके भाग जाना है केस में देख लो एक महिला का रेप करके उसका मडर कर दिया गया और कोई भी क्लू हाथ नहीं लगा अब बताओ जब पुलिस के थाथ क्लू ही नहीं लगेगा तो किसी क्रिम्नल के उपर हम हाथ कैसे डाल सकते हैं कोई सवाल ही नहीं उठता और एक खास बात बताता हूं सुनों अगर हम लोग किसी तरह से उसे पगड़ भी लेते हैं तो सबूतों के अभाव में उसे छोड़ना पड़ जाता है हम उसके खिलाब कुछ सावीर ही नहीं कर पाते हैं वो रेप और मडर करने के बाद छोटी मोटी चोरिया इसे जादा चलाता है तो सब्सक्राइब कर दो नहीं कोई गलती नहीं की साथ मुझे जाने दूना सब मुझे जाने दूना आपके पर तूने गलती की है या नहीं यह मैं फैसे नहीं फैसला करूंगा चुप चाप जाके बैट वहां पर यह तो वैसे टेंशन पर से मूट खराब कर रहे हैं सर सुबह फोन आया था वह बंदीपुरा में चोरी हुई थी ना और हम उन लोगों को ढूंड रहे थे ना वह दोनों मिल गएं सर तो फिर इसे क्यों पकड़ा है बे जल जाओ तुम पले स्वालों नहीं ट्रेनिंग देखकर इस शेर को पिंचरे से बाहर जोनाओ कि देखाना प्रताप हमारे ध्यान ना देने के कारण कितने सारे निर्दोशों पे जुल्म हुए हां सर और अगर नियाय करना है तो इनका एंकाउंटर करके खादम कर देना चाहिए नहीं प्रताप कोट में इने सिक्षा दिलाते हैं आपने बिल्कुल सच कहा गवाम मैंने बनवाया पर सब केस के लिए नहीं सही केस को आधार बनाके इन्हों नहीं यह सारे अपरात किये इसका यकीन करके नियाय की स्थान पर प्रस्तूत करने के लिए मैंने इस केस में गवाह बनवाया जिवर प्रस्तूत किये अपनी ताकत से यकीन दिलवाया क्योंकि मैं यह मांगता हूँ कि चाहे सौ गुनेगार बच जाय तो भी परवा नहीं है लेकिन क मायन और महाभारत में बुराई को खत्म करने के लिए राम और कृष्ण ने धर्म युद्ध किया था और ऐसे राक्षसों को सजा दिलवाने के लिए मेरा किया हुआ यह धर्म युद्ध है मैडम मुझे किसी को भी कोई एक्स्प्रेमेशन देने के आवशक्ता नहीं है यह सब हार्ट कोर क्रिमिनल्स हैं यह इन्हें भी पता है और मुझे भी जब इन्हें गवा के साथ कोट में पेश करूँगा तो जजस सहाब इन्हें फांसी की सजा सुनाएंगे यह केस मेरी जिन्दगी का सबसे खराब अध्याय है I hate this story There is no absolute truth in the world सच और जूट सिक्के के दो पहलू होते हैं शेर के चरित्र के बारे में जो भी शिकारी ने कहा वही सच है हम यही मानते हैं जिन्दगी में आप राधी बनने वालों का परिपेक्ष मैंने दूसरे भाग में बताया है आपने अब जो तीसरा भाग देखा है यह पुलिस का परिपेक्ष है यह सच के करिमिनल्स हो सकते हैं या फिर निर्दोश हो सकते हैं इनको सजा मिल सकती है या फिर निर्दोश होकर बाहर आ सकते हैं जो हत्याय हुई है इनों नहीं की हुँगी या फिर ये झूट हो सकता है। पर हत्याय हुई है ये सच है। समाज में ऐसे लोग और कितने हैं ये पता ही नहीं है। जो कुछ भी हो आपके दर्वाजे की घंटी बचते ही दर्वाजा खोलने से पहले समभल के रहिए।